ब्रेके बाद एक बार फ़र से स्वागत है आपका और बात हो रही है 2021 के बजट को ले करके निर्मला सितरामन आम बजट पेश कर चुकी है और ये बजट जो है कई सेक्टर्स के लिए उम्मीदों भरा साबित होने वाला था कितनी उम्मीदे इस बजट ने पूरी की उन सेक् सास्त्री आप भी हमारे साठ जुड़े हूए हैं है और संजीफ कुमार सैनी जो कि शिक्षाविद है हमारे साथ जुडें शरत लगौतिया डॉक्टर हैं आप बहु भी हमारे साथ जुड़ें बहुत सवागत है आप सभी का मारे साथ इस बात्चेत में जूड़ने के इस जो आपंटन किया गया है स्राशी के आपंटन से देखिए पहले तो सबसे पहले मैं मुभारक बात देता हूं इस प्रेजेंट गॉवर्मेंट को जिनोंने हेल्ट सेक्टर के ऊपर थोड़ा ध्यान किया है और हम खुश है कि हैस सेक्टर पे एक आपने ध्यान के रिस किया है लेकिन अभी बहुत कुछ करना बाकी है देखिए विश्य में ये ग्लोबल पैंडमिक इसने ये बता दिया कि हेल्ट सेक्टर कितना प्रमुख है और विश्य की बड़ी से बड़ी अर्थ बेरस्था इससे क्रिपल हो सकती है इसका इंजांपल है जहां अमेरिका में हेल् होती है तो कंट्री में एकॉनमी कंडिशन क्या हालात होते हैं हिंदुस्तान में ये हमारी मेडिकल को डॉक्टर का इतना ज्यादा इन्वालमेंट है कि एक तो आप डॉलर में नहीं रुबे में खंच करते हैं और इसके बावदूत इनोंने अपना आत्म पूरा पूरा है जिसके कारण व्यवस्था बिगरने से बच गई है तो ये एक समय है जब हम सरकार को चेताना चाहते हैं कि हेल्ट सेक्टर पे बहुत बड़ा काम बाकी है ये आप 1.31 GDP के सर से उठके आप थोड़ा उपर जा रहे हैं ग्लोबल 8% का जो एमरेज है वहां तक पहुंचना आपका लक्ष है अगर इस ग्लोबल पेंडमिक समझ में नहीं आया तो ये बहुत देरी हो जाएगी लेकिन मुबारगवाद इसलिए है कि बहुत सकारात्मक कदम आपने उठाया है और अब टोटल हेल्ट केर व्यवस्था में एक पूरा आमूल परिवर्तन के आप सकता है आपको एंगरेज करना होगा यहां से प्राइवेट सेक्टर ही जो मीनिली टार्सियरी केर में और बाकी केर में भी ध्यान देरा है उसको बढ़ाने का टेक्स आपको घटाने हैं एकुपमेंस आपको यहां इंडिजनस मैनिफेक्टिरिंग के लिए बढ़ावा देना है पा हिंदुस्तान को एक अग्रिम भूमिका दी है मेडिकल सेक्टर में भी यह भूमिका बहुत दिल से वेट कर रही है किसे आप थोड़ा एंकरेज करें यह इंटरमेशनल हब बनेगा टूरिजम का मेडिकल टूरिजम का और हिंदुस्तानी डॉक्टर विश्व में सबसे मेडिकल सेक्टर को आप अपेक्षा में नहीं रख सकते हैं इसको उठाना जरूरी है और यह कोवीड ने बता दिया कि है सेक्टर पूरी एकॉनमी के लिए कितना आवशक है जी अब मैं कहूंगा कि बहुत सारे ऐसे इस्यूज है पर्टिक्लर लिए मैं छोटे प्रेक्टि अपना एक बहुत बड़ा द्याय है इसे ध्यान से पढ़ें तो देश की प्रगति के अंदर बहुत अभुत पुरुभूनी का अदा करने वाला है अभी एक बिल गेशने प्रेडिक्शन की थी कि इससे दस बुना ज्यादा संक्रमन कारी एक इंफेक्शन आने की त्यारी मे है यानि अब जो दुनिया के अंदर चाइना और पाकिस्तान हमारे पड़ूती है जहां बाइलोजिकल वास्पेर की पूरी पॉसिबिलेटी होती है है सेक्टर के ऊपर कॉंसेंट्रेट करना न सिर्फ जरूरी है बलकि यही आपके ताकत है पन्ने में हैं सेक्टर आपके ल सवाल यह है तमाम इसको लेकर बाते सामनी रखी गई कि किस तरीके से भारत को आत्म निर्भर बनाया जा सकता है चाहे बात किसी भी सेक्टर को लेकर हो लेकिन अगर विशेश्ट वार पर बात करें हेल्थ सेक्टर की तो यहां पर अगर देखा जाए तो 80% तक कच्चा बा बाहर से आता है या फिर कहें कि चीन से आता है तो ऐसी स्थिती में खुद को आत्म निर्भर करना भारत के लिए कितनी चुनोती है और एक सवाल मेरा आप से यह भी है जो तमाम पिछले बजट जो पेश के जाते हैं हाला कि देखा जाता है कि समय समय पर किसी सेक्टर पर व बहुत सारी चीजें हैं अगर आप इंसेंटिव देंगे और वाहर का इंवर्समेंट भी अलाओ करेंगे तो यह सब चीजें हिंदुस्तान में बनना और इनका प्रोसिस होना त्यार होना शुरू हो सकता है देखिए यह कोई मुश्किल बात नहीं है आज हिंदुस्तान ने सब्सक्राइब बना सकती है जो सबसे उची हो और सबसे कम दाम में हो इसका मतलब है कि इतने दिनों से हमें जो इंसेंटिव मिलना था वो पूरा नहीं मिल रहा है और अगर यह मिला जाए क्योंकि आपकी सबसे बड़ी बात है कि मैंपावर आपकी सुप्रीम है जी डेडिकेशन हाइस्ट है और हिंदुस्तानी दिल के अंडर जो भावना है वो खतम नहीं हुई है अब इसको आपको आगे ले जाने के लिए सरकारी तंत्रमंद की बहुत ज़रूरत है इस तरह करें काम कि बड़े हॉस्पिटल के लिए अलवत तरह का इंसेंटिव मिड जी मैं कह सकता हूं मेडिकल साइंस में वाइस बेसेंट राउंपूरे डिली के सारे डॉक्तलों का लोग मानसिक इसतर से परिशान है वो खुश नहीं है काम करके तो इस रिष्टा में आपको ऐसा हिसाब रखना है कि डॉक्टर आपके जो मेन है और आपके जो कर्मचारी ह बनाना है जिनकी सारी प्राब्लम सुनके जो हमारे हाथ में है वो हमें देना है पहली बार मोदी जी ने ताली बजा के और ठाली बजा के स्वागत करके ये बताया है पूल छिड़कवा के कि यह डॉक्टर कितने इंपॉर्टेंट है जी मैं एक बात कहता हूं और इन परिवारों को पूरी तरह से उनको आर्फिक मदद मिलें चाहिए तो मेडिकल आपके फील्ड के अंदर इग्नोर हो रहा है इसको अगर आप ध्यान दें और इनकी समस्याओं को ध्यान से समझें तो यह विश्य कल्यान देश कल्यान आत्म नेवर भारत और एकॉनमिक यहां पर एक शरद लखोटे जी क्या आपको इस बजट में विजन दिखाई देता है तो सारे हेल्थ परकर सारे फ्रेंट लाइन बॉरियर्स जिन हो नहीं कोरूना काल में जोखिम भरी परिस्तितियों में आगे आकर देश को बचाने का काम किया और विश्व स्तर पर आपने कहा कि का हॉसलाव जाई हो जी इसने सालूट से हम जो देख रहे हैं यह हैं सेक्टर बिल्कुल इबनोर हुआ है जी उनकी बात कई सुने ने जाती है उनकी कई पूची नहीं होती है यह पहली बात यह मुदी गवर्मेंट ने एक हैस्ट मिनिस्टर एक हुद डॉक् को समझ रहे हैं और पहुंचा रहे हैं उपर तक यह शुरुवात है और यह शुरुवात कितनी उम्दा होगी आगे इससे और कितना बहतर कल हो पाएगा इस पर हमांगे बाद आप से करेंगे श्रुद लखोटिया जी इस वक्त हमारे साथ एक और महमां जूड़के है रोह बात कर लें खेलाडियों की बात कर लें कितना आप देखते हैं किससे उम्मीदे बनती है कि इस प्रोग्राम के लिए बजट अगर हम देखा जाए तो बोट के लिए साथी अच्छा नार्बिकल आप कोवेट की वजए से इछले साल पोली स्वोटिक एक्टिविटी इस बीष्न आप जाते ही हैं किसे आप अपनेसा गाली आप बड़ोरी है इस पासे लगाई जो रंजी लेज पर रहन का ना देखना आना बहुत जरोरी है तो वही आवे पर आपको डियाओ ने करते हैं और ये निच्छा वात जरूरी है इस पासे उखल देखाने उस नाप से कि अपर्टरम किकेट हमारा फुट्बॉल साथ प्रशास्री आप सी जाना चाहेंगे कि यहां पर अलग-अलग मिनिस्ट्री के लिए भी जो मद है वो दिया गया है अगर जल शक्ति मिशन की बात करें तो उसके लिए जो एक अमाउंट रखा गया है उस अमाउंट को आप कैसे देखते हैं कि इससे जो सफलता है हासिल की जा सकते हैं देखिए ऐसा है जी जो बजट में सबसे की जाले जैदा जो अगर अमाउंट दिया गया थो आप देखिए तो कैसा थे सकत्ते हैं की वाटर और आ हमारे पास ब्रूण मंत्री थी तो उन्होंने गंगा भार्तence कर के प्रग्रैघ म. स्टार्ट किया था जिसमें गंगा क्लीनिंग प्रोग्राम स्टार्ट किया गया और जो समें डोनेशन देता था उसको टैक्स रिबेट और टैक्स एक्जम्शन भी मिलती थी बट अब जब 2021 का जो बजट होने वाले पश्चिम बंगाल के क्योंकि पश्चिम बंगाल के बहुत सर ट्राइबल एरिया के लिए रोटी कपड़ा मकान पानी यह होना बहुत जरूरी है तो इसमें सरकार ने रोटी का भी ख्याल रखा है टेक्स्टाइल इंडस्री में थोड़ा से रिवेट भी दिया है मकान में फोड़ेबल हाउसिंग सोसाइटी को प्रमोट करने के लिए अपना कुछ इंवेस्टमेंट कुछ पैसा उसमें दिया गया और साथ-साथ इसमें पीने के लिए पानी को भी सबसे जादा बजट दि बने रहे हैं हमारे साथ जुड़े हुए हैं बजट को लेकर चर्चा लगतार जा रही है लेकिन वक्त यहाँ पर एक छोटी से ब्रेक का जल्द हाजिर होते हैं बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं खबर फास्ट सतत पहलवारा आज जो कचरा और क्रिशी अपशिष्ट है वो कल गाडियों में फ्योल बनकर दोड़ेगा किसानों के लिए अतिरिक्त आय के साधन बनेंगे रोजगारों का स्रिजन होगा प्राकृतिक गैस और कच्चे तेल का आयाद घटेगा परियावरन होगा स्वच और भारत आत्म निर्भर बनेगा सतत पहल सस्टेनिबल अल्टरनिटिव तुवर्ज अफोर्डबल ट्रांस्परटेशन सक्षम पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्राले की पहल पीसी यारे एवं भारत सरकार द्वारा जनहित निजारी के टेस्टों से प्रेशान हैं या डोक्टरों से किसी भी प्रकार के रोगों के समाधान के लिए एक बार आईए नाड़ी वैद कायक और पाईए अपने सभी रोगों का आईरवीद में सही इलाद पूरा थाइस लीटर दूद देतिया मेरी गाये और पहले तो दिखाने में भी शरमावे दी फेट दक्टर साब ने बताया फीड ऐसी खिलाओ कि दूद बढ़े मगर सेथ की कीमत पर नहीं असीस, मिल्कशोर थर्टी, भरपूर दूद देने वाले पशुओं के लिए पोशन से भरपूर आहार, इसके शक्तिशाली दत्वर, दूद देने की क्षमता बढ़ाते हैं, साथी साथ पशु की सिहत भी बनाते हैं चिनार फैबरिक्स, अस्टाइलिश और फैशनबल, अकम्प्लीट मेंस्वेर, चिनार फैबरिक्स कॉल करो ब्यासी तिरासी जीरो सथ हजार मुए एक बात पताता हूं, रोग बड़ा नहीं है, आप में अगर मानसिक बलसीस है, अगर आपका वैद्ध ठीक है, तो परतीक रोग को ठीक क्या जा सकता है, क्योंकि रोग के लिए आउशद के नहीं, आपके सरीर में रोग से लड़ने की ताकत का होना बहुत जुरूरी जिसको इमिन सिस्टम कहते हैं, और इमिन सिस्टम पैदा होता है, रसायंस से, देप्तांत्र अगनी प्रिशुद्ध को उठ्था है, प्रत्यक रूप ठीक हो जाता है, चाहिए वो मस्कूलर डिस्टोपि, ठालिस्यमिया हो, माईग्रेन हो, सर्वाइकर हो, बीपी हो, ऐसी ठीक हो, कब्ज हो, या के नमुन्या और अस्थ्वा जैसा ये रूप हो, प्रतीक रूप को ठीक किया जा सकता है, अधिव जानकारी के लिए टीश्क्रीन के नीचे इन नमरों पर संपर्क कीजिए, या हमारी वेबसाइट अन्विक्यभार.ड.पर जाएए, या ब्रेकी बाद एक बार पर से स्वागत है आपका और बात लगतार हम कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, बजट 2021 को ले करके कितनी उमीदों पर खरा उतरा है, ये बजट और आगे आने वाले वक्त में एक साल में देश की जो एकनॉमी है, जो पिछले एक साल में चर्मरा गई हैं, एक बार फिर से उनका तारूफ आप से करवा देते हैं, हमारे एग्जीटिव एडीटर सीमा गिल हमारे साल जुड़ी हुई है, महीद जैन, जो कि अर्थ्षास्त्री हमारे साल बाद कि जुड़े हैं साथ ही डॉक्टर शरत लखोटिया हमारे साथ जुड़े हुए हैं जी यश क्या लगता है आपको कि तमाम वर्ग अभी तक जो हमने यहां पर हेल्थ सेक्टर को लेके चाहे हम बात कर रहे हैं चाहे शिक्षा विच से हमने बात की तो उनका यह कहना है कि इस बा आने के हम कोशिश करेंगे शरत लखोटिया जी से के इस बार क्या लग रहा है कि अभी तक जिन समस्याओं से दो चाहर था यह सेक्टर वो समस्या कितनी हद तक खत्म होने वाली है कितना आत्मनरभर इसके बाद जो हमारा है सेक्टर इसके बाद हो जाएगा है कि अच्छे जीवन के लिए फूड शेल्टर हेल्थ केर एंड स्पिरिच्वालिटी इस इकवल टू हैपिनस इसमें अगर हेल्थ केर में एक आम आदमी को यह डर रहे कि मेरे को अगर कोई तकलीफ हो गई और मुझे इलाज नहीं मिला और इतना महगा इलाज है किसी प्र में जो मैं अफोर्ड नहीं कर सकता यह बहुत ही गलत और गंदा विशय है इसलिए आज के दिन आप देखिए 90 प्रतिशत लोग यह सुदक्षित नहीं कर सकते हैं कि कि किसी कारण से उनकी तवियत थराब हो तो वह सही इलाज पापाएंगे अब हेल्थ केर में आज के दिन सरकार का अपना इंवेस्मेंट करें पब्लिक प्राइबेट पार्टनर्शिप करें और जो सेक्टर्स हैं बड़े कॉर्परेट उनको सेकेंडरी टार्श्यरी और दुसरी जगर सिटीज में जाने के व्यवस्ता करें जो छोटे प्रेक्टि करें लेकिन यूज़ नहीं हो रहा है मैं देख रहा हूं कि जो सिस्टम चल रहा है वह बहुत ही उल्टा सीधा चल रहा ये सिस्टम बहुत मॉडिफाई करना है आज हर इंसान को जब यह मालूम पढ़ेगा कि मेरा फूड सुरक्षित है तुर मेरे को शल्टर मिलेगा हेल्थ केर मिलेगी तो प्रसंदता अपने आप आएगी आज मांसिक बिमारियां हर दस में से एक को मांसिक बिमारी है चाहे वो डिप्रेशन है चाहे वो एंग्जाइटी है क्योंकि उसके सामने समस्या है उसका उलाज नहीं है तो हमको आज समस्त आपोजिशन पार्टी और पार्टी को मिलके यह आंदोलन करना चाहिए कि कैसे जीवन काल में हम आनंद लें और आनंद के लिए सबसे इंपोर्टेंट है कि हमारे खाना पीना और शेल्टर के बाद हम स्वस्तधी रहें और कोई कारण से हमारी चरीर खराब हो जाए या प्राकर्तिक आपनाइं आ जा विश्य साइक्लै तो विश्य के लागात बेमारी आप इमारी चाहिए एक्ट यह राट करते जाए और इलाज भी बनाते जाए तो बिमारी बनाते जाएं आपको यह समझना होगा कि प्रिवेंटि चैक आप से लेके और एसनी देना है जिसमें पूरी व्यरस्था एस हम लेकिन ऐसा कोई पक्षिप हम अगर प्रिवेंटिव को ज्यादा ध्यान देंगे तो बहुत सारे टार्शेरी केर होस्पिटल की ज़रोती नहीं पड़ेगी इस तरह से हमारा एक सिस्टम पूरा रियोर्गनाइज करने की ज़र्वत है और हम बहुत बढ़िया से कर सकते हैं क् चाहिए कि बात आफेल्ट केरें मानुशिक कर रहें और एक लाइप कर रहे हैं तो मिए उसका बेसिक क्यूंकि एक आदमी को हेल्धी रहने के लिए बेसिक एडिकिशन बेसिक मेडिकल फैसलेटी और बेसिक चो सेनुसकी बेसिक जरूरत है वो सारी पूरी होनी चाहिए क्या लगता है कि यह बजट उस तरीके से है क्योंकि medical sector को जिस तरीके से आप बात करें प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट को जितना हम देख पा रहे हैं अभी तक जो प्रैक्टिस में है उसमें प्रवी कहीं ना कहीं profit making जो माइंड है वो काम कर रहे हैं आदमी को जो हेल्थ इशू है आज उसके लिए हेल्थ वाकई बहुत महंगी हो गया हिंदुस्तान के इसाब से अगर एवरेज माइंड एवरेज व्यक्ति की जो इंकम के पॉइंट अब व्यू से देखें तो प्राइवेट सेक्टर में या पीपी प्रोजेक्ट में जितने भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं उन सब में मेडिकल फैसलेटी बहुत महंगी है उसको किस तरीके से आप देखते हैं कि एग्जुकूशन में कहीं कमी है या इसमें जो प्राफिट है क्योंकि हैल्थ और एजुकेशन दो ऐसे बेसिक सेक्टर मुझे लगता जिसमें प्राफिट को कंट्रोल करने की जिम्मेदारी सरका की होनी चाहिए क्योंकि यह दोनों सेक्टर प्राफिटेबल होने ही नहीं चाहिए इनको चारेटी या या सोचल रिस्पॉंसिमिल्टी के साथ कनेक्ट करना बहुत जरूरी आज की डेट में आप इसको कैसे देखते हैं आप दिल्कुल सही कह रहे हैं मैं 40 साल पहले मैंने MBTS पास की है और उस समय से आज तक के अंदर मैं बहुत परिवर्टन देख रहा हूं आज के दिल मुझे ऐसा लगता है कि पूरी मेडिकल व्यवस्ता एक कॉमर्शलाइज आउटलूप के साथ चलती है और उसके बिना सस्टेन करना मुश्किल है एक डॉक्टर एक पहले डॉक्टर कम पहले उसको मार्केटिंग मुझन होना जरूरी है उसकी सक्सेस का राज इस पर डिपेंड करता है पहले हमने अपने समय में देखा था कि एक प्रोफेशनल अपने एक्टिव एक्यूमन से अपना काम करता था आज के दिन सर्वाइबर के लिए बिना मार्केटिंग किये काम नहीं हो सकता चोटा सेटप हो या बड़ा सेटप हो अगर सरकार की कुछ ऐसी पॉलिसी ताए जहां आपको अपने सामान या खर्च की जरुते आपकी पूरी हो और एक को आपको सामान या अच्छी यह जाकर आपको नौकरी करने पड़ती है जहां को अपने माबाद को कितना पैसा इसे में सरकार को कोई न को यहां भी यहां भी बिल्कुल ध्यान देनी की जुरुत है सरकार को वक्त हमारे पास बहुत कम बचा है तो हम चाहेंगे जल्दी जल्दी से हमारे साथ और दूसरे महमान जुड़े हुए हैं उनसे भी हम कुछ जरी जरूरी और विश्यों को लेकर के बाद चुरूरी है और यहां पर देखा जाता है जो फिसकल डेफिसित है राजकुशी घाटे को लेकर सरकार का एक अपना अनुमान होता है और लेकिन अब सरकार अनुमान लगारे कि 6.8 से लेकर 7.1 तक इफिश्कल डेफिसित हो सकता है तो महीजीस से सवाल है कि आखरकार सरकार के सामने कि लिए कितनी बड़ी चुनौती है tämä इसको किस तरीके से बैलσ करना और इक कितना ज़रूरी होता है कि विटमंत्री जी ने जो बजट पेश किया उसमें सबसे बड़ा चुनोती परन सबसे जब चुनोती पूर्ण यही रहा कि जब उन्होंने कहा कि फिसकल डेफिसिट पहले हमारा जो था वह 6.9.5 था जिसको कम करके 6.8 होगा बट मैं अगर सा बोलूं अगर मेरा खुद का अपना व्यक्तिव तरह जाना जाए तो यह बहुत मुश्किल है कि मेरको तो नहीं लगता कि शैद 9.5 से 6.8 करना बहुत असान है क्योंकि एक तरफ सरकार की मंशा है कि इसकी GDP जो आर्थिक सर्वेक्षन रखा गया सरकार द्वारा उसको 11 परसंट करा जाए GDP को जब इसमें सबसे बड़े वित्य घाटे को कम करने के लिए सरकार ने सबसे बड़ा स्टेप तो अच्छा उठाया जो आज रूमर भी था जो बजार में सुनने को भी आ था कि शायद गवर्मेंट सरकार लाज टेक्सपेर के ओपर करोना टेक्स लगा देगी वो शायद सरकार की मंशा नहीं रही और सरकार ने इसको नहीं लगाया है यह सबसे अच्छा कदम है कि कही ना कहीं आपारे वर्कों क्योंकि मुझे लग रहा है कि आत्म निर्वर भारत जो परधान मंतरी का जो मिशन है क्या अगर हम अगर प्रोडेक्शन मेकिन इंडिया को पर्मोट करते हैं उपर पोचने आली अर्थवरस्ता में माना जा सकता है आप देखें करोना के काल में यह हम सभी अपनी देश अपनी खुद की स्ट्रेंथ समझ पाए कि हम क्या कर सकते हैं नहीं तो सभी देश चीन की तरफ बैठे थे कि वहां से अगर कुछ आएगा तो हम कुछ बनाएंग और आत निर्वर भारत का इसी करोना की बीच में रात पैकेज गया क्यों समय रात पैकेज में लेकर आना आत का अच्छा कदब हैं दूसरी बात नहींकि सारेदर भारत है कि भारत हमे वैसीन देदेil edited तो इसका मतलब है कि भारत ने आज फार्मा इंडस्ट्री सेक्टर को अपने डेवलप्टेर रुष्टाथ मेरवर बनाया कि जो विश्व के भारत दे रहा है चले बहुत-बहुत शुक्रिया आप सभी महमानों का हमारे साथ इस बाचेत में जुड़ने के लिए तो सरकार जो हो नाउमीदी थोड़ी हाथ लगी हो लेकिन ये कह सकते हैं कि ये बजट कुल में लाकर उमीदों भरा जरूर रहा है और उमीद लगाई जा सकती है कि आर्थिक सर्वेक्षन जिस और इशारा कर रहा था कि दो साल में भारत जो है तेजी से भढ़ने वाली अर्थ अबस्काष